आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप कोरोना काल में अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज हम रिव्यू करने वाले हैं मेट्रोल टेबलेट्स का। इस वीडियो में आप जानेंगे कि क्या क्या खासियत है इस दवाई की, क्या ये कोरोना को ठीक कर सकती है, अगर आप खरीदना चाहते हैं तो ये आपको कहाँ पर मिलेगी। पांचवी और सबसे महत्वपूर्ण बात कि किन किन लोगों को इस दवाई को बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जानेंगे ये सारी बातें। तो आइए बात करते हैं इसकी खासियत के बारे में। Metrol tablets high blood pressure को कम करने में काम आती है। अगर आपका ब्लड प्रेशर बहुत हाई है तो आप इसे लेते हैं तो ये आपके ब्लड प्रेशर को काफ़ी हद तक कम कर देती है, या माइग्रेन में आपके हेडेक के लिए भी कारगर है। आइए बात कर लेते हैं इसके वर्किंग मैकेनिज्म के बारे में। यह आपके शरीर में ब्लड और ऑक्सीजन की ज़रूरतों को कम करता है और रक्त वाहिनियों को कुछ हद तक चौड़ा करता है, जिससे कि हृदय को धड़कने में आसानी होती है। मेट्रोल को अकेले या किन्हीं अन्य दवाइयों के मिश्रण के साथ लिया जा सकता है। आइए जान लें कि यह दवाई किन किन लोगों को नहीं लेनी चाहिए। एलर्जिक पेशेंट्स को यह दवाई नहीं लेनी चाहिए। लो ब्लड प्रेशर वाले मरीजों को यह दवाई नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि यह पहले से ही आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है। तो लो ब्लड प्रेशर वाले मरीजों को यह दवाई बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए। अगर आपको कभी भी ब्लड वेसल डिसऑर्डर, मतलब आपकी रक्त वाहिनियों में कोई समस्या या फिर कोई बीमारी रही है, तो आपको इसे बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। मेट्रोल टेबलेट छोटे बच्चों के लिए नहीं बनी है। अगर आप किसी भी तरह की एलर्जी से ग्रसित हैं तो आपको यह जानकारी अपने फार्मासिस्ट या doctor को ज़रूर देनी चाहिए। अगर आप डायबिटिक पेशेंट या फिर किडनी पेशेंट या लीवर पेशेंट हैं तो आपको यह बातें अपने doctor को ज़रूर बतानी चाहिए। मैं जब आप जब भी आप मेट्रोल खरीदने जाएंगे तो आप अपने फार्मासिस्ट या doctor को ये बातें ज़रूर बताएं। प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए सामान्यतः यह दवा रिकमेंड नहीं की जाती है। किन्हीं अन्य दवाइयों के नियमित सेवन के मध्य आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि आप किसी और चीज़ की दवाइयाँ खा रहे हैं तो उसके बीच में इसे नहीं सेवन करना चाहिए, या फिर इसके लिए आपको पहले से अपने फार्मासिस्ट या doctor को इस बात के बारे में बताना चाहिए कि हम ये दवाई का सेवन कर रहे हैं। यह दवाई आपको मेडिकल स्टोर पर बड़े ही आसानी से मिल जाएगी। इस दवाई की डोज मरीज के मुताबिक बदलती है, तो इस बात की जानकारी आपको अपने फार्मासिस्ट या doctor से लेनी चाहिए। सामान्यतः डोजेज सौ मिलीग्राम से एक सौ पचास मिलीग्राम प्रतिदिन रहता है, जिसे दो डोज में विभाजित किया जाता है, एक दिन में और एक शाम के दौरान। और इस दवाई की एक खासियत यह है कि जिस समय आप इसे लेते हैं तो अगले दिन या फिर उसके अगले दिन उसी समय में आपको इस दवाई को लेना चाहिए। अंततः आपको यह एक बात बताते चलूं कि मेट्रोल बीमारियों को ठीक नहीं करता, बल्कि आपकी उस हालत को वहां पर रोक करके रखता है, जिससे कि आप अदर मेडिकल ट्रीटमेंट के ज़रिए ठीक हो जाते हैं। तो गाइस, अगर वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रही है या आपको कोई भी जानकारी अच्छी लगी है या उपयोगी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। घर में रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।